सनी लियोनी ने फिर से कर दिया कांड और कांड ऐसा कि उठने लगी अरिस्ट सनी लियोनी की टेमाड और फिर क्या गिरफतारी के डर से सनी लियोनी ने टेक दिये अपने खुट में सनी लियोनी अच्चली में ये वो नाम है जो अक्सर फिवादों में आ जाता है और इस बार तो उनके काम से बड़े बड़े लोग आहत हो गए हैं और बात इतनी बढ़ गई कि इस बार सनी लियोनी को देश से बाहर निकालने की डिमाड करने के लिए लोग सरकों पर उतराए और इन सबाक रोश के बाद आखिरकार सनी लियोनी को जुकना ही पड़ा दरसे सनी को एक गाने पर डांस करना महंगा पड़ गया क्यूकि उस गाने के बोल है मदुबन में राधिका नाचे रे सनी के इस गाने पर इन्दू भावनाओ को आहत करने के आरोग लग रहे है मध्यप्रदेश के ग्रहमंत्री नरोतम मिश्चा के जरिये सनी लियोनी के विवदास्पत काना मधुबन में राधिका नाचे रे को तीन दिन में सोशल मिडिया से नहीं हताने पर कानूनी कारवाई किये जाने की चिताबने दिया जाने के कुछ ही घंटों में संगेत कमपनी सारे गामा ने कहा कि कमपनी इस गाने के बोल एवं नाम बदले दी नरुतम रिश्रा ने दरसल ये कहा कि हमारे हिंदू धर्म की आस्था के साथ खिलवार हुआ है इस गाने के बोल मदुबन में राधिका नाचेरे को लेकर लोगों को आपत्ती है कि सन्य जिस तरह से इसमें डांस कर रही है और वो इस गाने के बोल के हिसाब से बहुत आपत्ती जनक है हमारे देश में राधिका भगवान मानी जाती है और फिर क्या था सारी गामा ने तुरंथ ही स्टेटमें जारी कर कहा हाली में मिली प्रतिक्रियाओं और हमारे साथी देश्वासियों की भावनाव का सम्मान करते हुए हम मदुबन सौंग का नाम और लिरिक्स बदल देंगे नया गीत अगले तीन दिनों में सभी प्लाटकॉम में पुराने गाने की जगह ले लेगा खेर गाने के बोल वापस लेने के बाद भी नरुक्तम मिश्रा ने ये कहा कि अभी तक हम ऐसे गानों पर और ऐसी किसी भी चीज़ पर चेतावनी दे रहे थे लेकिन अगर अगर अब फिर ऐसा हुआ तो सीधे कारिवाई होगी वैसे ये कोई पहली बार नहीं है जब बॉलिवुड पर इन सम मामलों को लेकर गास किरी हो बॉलिवुड पर आए दिन बवाल तो मचता ही रहता है बॉलिवुड के बोल को लेकर कभी बवाल होता है तो कभी पिक्चर के किसी सीन को लेकर लोग कहे तरह की डिमांड ठाते हैं जैसे की फिर वो देपका बादुकोर्ण की पदमावत हो यार्ट सैफ अली खान के टांडव सिरीस का कोई भिसी लोगों को जो बुरा लगता है वो आगे बढ़कर मांग करते हैं आए इनस रिपॉर्ट